आज हम इस वीडियो में ब्रिटिश House of Commons के स्पीकर के पद के बारे में पढ़ेंगे, कैसे ये विकसित हुआ, क्या रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है। बहुत महत्वपूर्ण पद है ये ब्रिटेन के शासन व्यवस्था में और बहुत ही गरिमा में पद है। मैं हूँ <clears throat> मैं हूँ नरेश बारी, कॉमन सभा का स्पीकर। <clears throat> लोक सदन के अध्यक्ष को स्पीकर कहते हैं। ब्रिटेन की संसद द्विसदनात्मक है। अपर हाउस का नाम लॉर्ड सभा, हाउस ऑफ लॉर्ड या लॉर्ड सभा, और जो लोक सदन है हाउस ऑफ कॉमन, उसका जो चेयरमैन है उसको स्पीकर कहते हैं। भारत में भी जो लोक सदन है लोकसभा, उसके अध्यक्ष को स्पीकर कहते हैं। यह एक ऐतिहासिक पद है। 1336 में जब थॉमस हंगरफोर्ड देश के पहले स्पीकर बने थे। स्पीकर नाम क्यों पड़ा, इसका अपना इतिहास है कि शुरुआत में कॉमन सभा सम्राट के पास केवल याचिका भेजने वाली संस्था थी, यह विधायन का कार्य करने वाली संस्था नहीं थी। उस समय अध्यक्ष को ही सम्राट के पास जाने का अधिकार था, यानी एक तरीके से on behalf of House of Common speaker है वह बात करते थे सम्राट से, तो उसी बात करने के अधिकार से यह पद विकसित हुआ जिसका नाम पड़ा स्पीकर। यह कार्य खतरे से खाली नहीं था, क्योंकि यदि उस टाइम सम्राट बहुत शक्तिशाली थे तो सम्राट अगर किसी बात से अप्रसन्न हो जाते तो वह अध्यक्ष को कोई भी दंड दे सकते थे। इस पद की <clears throat> विकास में एक महत्वपूर्ण घटना है, उसका बहुत महत्वपूर्ण रोल है। स्टुअर्ट युग में संसद बनाम सम्राट का संघर्ष चल रहा था और स्पीकर थे विलियम लेंथल। सम्राट चार्ल्स प्रथम, चार्ल्स फर्स्ट सैनिक लेकर सदन के पाँच सदस्यों को गिरफ्तार करने आ गए। सम्राट ने स्पीकर की तरफ इशारा करके पूछा कि वो पाँच सदस्य सदन के अंदर हैं क्या? तो लेंथल सम्राट के पैरों में गिर गए और बोला कि इस स्थान से सदन की इच्छा के अतिरिक्त मैं ना तो कुछ देख सकता हूँ और ना ही कुछ कह सकता हूँ। ये जो घटना थी, उस घटना से इस पद का एक तरीके से महत्व धीरे-धीरे बढ़ता गया और सम्राट स्पीकर वही जो सदन चाहे, यानी एक तरीके से सदन का माउथ पीस हो गया, मुख हो गया। हालाँकि ये पद बाद में उत्तरोत्तर और महत्वपूर्ण होता गया। स्पीकर का निर्वाचन कैसे होता है? प्राचीन काल में राजा ही स्पीकर की नियुक्ति करते थे, यानी सम्राट स्पीकर की नियुक्ति करते थे, परंतु धीरे धीरे सदन ने अपने अध्यक्ष के निर्वाचन का अधिकार अपने हाथ में ले लिया। आज ब्रिटिश House of Commons का निर्वाचन, स्पीकर का निर्वाचन सर्वसम्मति से होता है। यह सर्वसम्मति से कैसे होता है कि एक साधारण सदस्य नाम मनोनयन करते हैं, एक साधारण सदस्य नाम का अनुमोदन करते हैं और एक उन पर प्रस्ताव के रूप में काम करते हैं। तो माना जाता है कि भी सर्वसम्मति से चुना गया। एक बार जो व्यक्ति अध्यक्ष निर्वाचित हो जाता है वह प्राय तब तक अध्यक्ष निर्वाचित होता रहता है जब तक उसे में कार्य करने की शक्ति हो। यानी एक बार अगर किसी का चुनाव हो गया तो सरकारें बदलती रहती हैं, लेकिन वह स्पीकर का कार्य करते रहते हैं। तो स्पीकर का कार्य एक तरीके से पार्टीशन पॉलिटिक्स से मुक्त है, वो पार्टीशन पॉलिटिक्स में भाग नहीं लेते। सरकारें बदलती रहती है लेकिन प्राय अध्यक्ष नहीं बदलते। अध्यक्ष पद के लिए प्राय संघर्ष नहीं होता। यह एक दल आधारित चुनाव नहीं होते, न ही दलीय राजनीति में स्पीकर इन्वॉल्व रहते हैं। यह निष्पक्ष पद है और इसके लिए कोई संघर्ष या मारामारी नहीं रहती। सामान्यतः दोनों दलों को स्वीकार्य व्यक्ति को उसके लिए उम्मीदवार बनाया जाता है। दोनों दल से तात्पर्य जो दल सत्ता में है और जो दल विपक्ष में है। सदन के साधारण सदस्य द्वारा नाम प्रस्तावित तथा दूसरे साधारण सदस्य द्वारा नाम का अनुमोदन होता है। यह इसलिए कि सदन की औपचारिक परंपरा बनी रहे कि स्पीकर का चुनाव सदन ने ही किया है। सदन निर्विरोध उसे चुन लेता है, यानी चुनाव है वह बहुत ही कम लो प्रोफाइल होता है, यानी उसमें कोई संघर्ष देखने को नहीं मिलता। सामान्यतः सर्वसम्मति से होता है और सदन के सदस्यों के द्वारा होता है, सदन के द्वारा चुना जाता है और सदन द्वारा चुनने के बाद सम्राट उसे सहमति दे देते हैं। स्पीकर की नियुक्ति के बारे में दो महत्वपूर्ण परंपराएं हैं। ब्रिटिश परंपरा, जिसके लिए ब्रिटिश स्पीकर एक तरीके से एक्सक्लूसिवली वो ब्रिटिश स्पीकर से रिलेटेड है। पहला है स्पीकर पद का निर्वाचन एक मत से निर्विरोध होता है। ऐसा ब्रिटेन में होता है, अन्य जगह नहीं होता। जैसे हमने देखा था यूएस में जो स्पीकर का पोस्ट है वह दल के आधार पर होती है और वो दलीय राजनीति से दूर नहीं जाते, दलीय राजनीति में सक्रिय भूमिका निभाते हैं, न कि निष्पक्ष भूमिका निभाते हैं। भारत में भी स्पीकर पद का चुनाव होता है, निर्विरोध नहीं होता और वो निष्पक्ष भूमिका निभाते हैं। यद्यपि समय समय पर विभिन्न स्पीकरों के द्वारा जिस दल से वो संबंध रखते हैं उनके पक्ष में निर्णय लिए गए।
एक बार के लिए स्पीकर सदा के लिए स्पीकर, इससे तात्पर्य है कि सरकार बदलती रहती है लेकिन स्पीकर वही रहते हैं, क्योंकि वो जब स्पीकर के पद पे हैं या जब से स्पीकर के पद पे आते हैं तब से वो दलगत राजनीति से संन्यास ले लेते हैं। तो आम निर्वाचन के समय भी वे स्वयं प्रत्याशी हों तब भी न तो भाषण देते न ही प्रचार करते और उनके विरुद्ध विपक्ष है वो उम्मीदवार खड़ा नहीं करता। यानी उस पद की इतनी गरिमा है कि उस पद पर जो व्यक्ति है वह अगर चुनाव लड़ रहा है तो उसको सामने उम्मीदवार खड़ा नहीं करते और वो निष्पक्ष रूप से अपनी भूमिका का निर्वहन कर सके। इसलिए दलीय राजनीति से ना केवल वो दूर रहते हैं बल्कि राजनीतिक दल भी उन्हें दलीय राजनीति में नहीं घसीटते। इसका उदाहरण है जैसे रिसेंट में जॉन बर्को सितंबर 2019 में स्पीकर पद से इस्तीफा दिया है, वो 2009 से इस पद पर थे, यानी 2009 से 2019 तक अलग अलग राजनीतिक दलों की सरकारें ब्रिटेन में आए, लेकिन स्पीकर जॉन बर्को ही थे। स्पीकर का वेतन सांसद के वेतन से अतिरिक्त इतने पाउंड हर महीने मिलते हैं, सरकारी आवास मिलता है, सेवानिवृत्ति पर पेंशन मिलती है, लॉर्ड सभा का सदस्य बना दिया जाता है ताउम्र, यानी स्पीकर है वो लॉर्ड सभा के सदस्य हैं, फिर ताउम्र उसके सदस्य बने रहते हैं। स्पीकर की शक्तियाँ और कार्य। स्पीकर का पद गौरवपूर्ण और शान शौकत का है। ब्रिटिश स्पीकर का पद अत्यधिक गरिमा में है और शान और शौकत का है। वो दलीय राजनीति में भाग नहीं लेते और दलीय राजनीति से ऊपर उठे हुए होते हैं और दल भी उन्हें उसकी निष्पक्षता है, उसकी कदर इस कदर करते हैं कि वो उनके सामने किसी उम्मीदवार को खड़ा भी नहीं करते। यानी जब तक आप अपना रोल सही निभा रहे हैं और आप उस पद पे बने रहना चाहते हैं, आप में कार्य करने की क्षमता है, तब तक स्पीकर को कोई अब उस पद से नहीं हटाता। लोक सदन की अध्यक्षता करते हैं, बैठकों की अध्यक्षता करते हैं। जब तक स्थान ग्रहण नहीं कर लेता सदन की कार्रवाई आरंभ नहीं होती, यानी स्पीकर जब तक स्थान पे नहीं है तब तक बैठक कार्रवाई नहीं हो सकती। स्पीकर ना हो तो डिप्टी स्पीकर पद पर संभालते हैं। बोलने की आज्ञा स्पीकर देते हैं। सदन में नियमों की व्याख्या अंतिम स्पीकर ही करते हैं, यानी स्पीकर ने जो नियम, जैसा नियम बताया वैसा ही मान्य होता है, अंतिम रूप से वही उसके निर्वाचक है। सदन में व्यवस्था और अनुशासन बनाए रखना, वित्त विधेयकों को प्रमाणित करना, यानी कौन सा विधेयक वित्त है, जैसे ही कोई विधेयक वित्त होता है, वित्त विधेयक के रूप में अगर स्पीकर उसे प्रमाणित कर देते हैं तो राज्यसभा यानी हाउस ऑफ लॉर्ड, वहाँ house of lord, house of lords को मात्र एक माह में उसे पारित करना ज़रूरी है, अन्यथा वह स्वतः पारित माना जाता है। समितियों के बारे में शक्तियाँ, कौन सा विधेयक की समिति के पास जाएगा, चयन समिति द्वारा सुझाए गए नामों में से स्थायी समिति के अध्यक्षों की नियुक्ति करना, ये समितियों से संबंधित स्पीकर की शक्तियाँ हैं। नतीजों की घोषणा, वह अपने विवेक से अल्पसंख्यक वर्ग को पर्याप्त बोलने का समय देने के बाद ही वाद विवाद समाप्त करते हैं। यानी स्पीकर को वाद विवाद के समय विभिन्न वर्गों को जो वह बहुमत समझता है, जो अल्पमत समझता है, उनको बोलने का अधिकार देने का शक्ति निहित है। सदन का प्रतिनिधित्व, सम्राट और सदन के बीच, जनता और सदन के बीच कड़ी का कार्य करते हैं। सदन के विशेषाधिकारों के रक्षक, विशेषाधिकार कब? सदस्य या बाहर का व्यक्ति सदन की मान मर्यादा का पालन ना करे। दूसरा, मंत्री सदन के सदस्यों के विशेषाधिकार का उल्लंघन करे, यानी किसी प्रश्न का उत्तर ना दे, तो वह विशेषाधिकारों के हनन के विरुद्ध कार्रवाई कर सकते हैं, यानी मिनिस्टर के अगेंस्ट भी कार्रवाई करने का राइट स्पीकर्स को है। कंगारू समापन का अधिकार, यह वह अधिकार है कि सदन के पास अक्सर समय की कमी रहती है, तो सभी विधेयकों पर विस्तृत चर्चा संभव नहीं है, इसलिए स्पीकर उन विधेयकों को चुन लेते हैं जिन पर मत, जिन पर बहस हो बा-, और बाकी सब पर मतदान, सीधा ही मतदान करा दिया जाता है, उसे कहते हैं कंगारू समापन। यानी स्पीकर को अधिकार है कि वह महत्वपूर्ण विधेयकों को चुनकर उन पर मतदान करा देते हैं ताकि सदन का काम तेजी से चलता रहे। लोक सदन संबंधी प्रशासन यानी प्रशासन का कार्य है, प्रकाशन का कार्य, ये <clears throat> Bharat के संदर्भ में भी है कि जो कार्रवाई है उनका प्रकाशन कैसे होगा वह स्पीकर की शक्ति है। सचिवालय होता है, सचिवालय की कर्मचारियों के रिक्रूटमेंट से लेकर के उनका पूरा प्रशासनिक नियंत्रण स्पीकर के पास होता है। अब हम देखते हैं कि ब्रिटिश स्पीकर और अमेरिकन स्पीकर के भूमिका और उसमें क्या अंतर है। समानताएं, दोनों बैठकों के अध्यक्षता करते हैं, शांति व्यवस्था बनाए रखते हैं, बोलने का क्रम निर्धारित करते हैं। ये वो शक्तियाँ हैं जो सामान्यतः सभी सदन के स्पीकर या अध्यक्ष में निहित होती हैं, भले वो राज्यसभा का स्पीकर हो, हाउस ऑफ लॉर्ड का हो, सीनेट का हो, किसी का भी हो। दोनों निर्णायक मत देते हैं, यानी सामान्यतः पहली बार वोट देने का अधिकार नहीं होता, लेकिन जैसे ही किसी पक्ष पर पक्ष में और विपक्ष में बराबर मत आ जाएं तो अपना निर्णायक मत देकर वो किसी एक पक्ष को विजयी घोषित कर सकते हैं, विजयी बता देते हैं। दोनों अपने अपने सदन के प्रतिनिधि हैं, दोनों अपने अपने देश में ऊंचा और गरिमा में पद धारण करते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी उनमें बहुत महत्वपूर्ण अंतर है। वह उसमें सबसे महत्वपूर्ण अंतर है वो यह है कि ब्रिटिश स्पीकर का पद गरिमा में और राजनीति से दूर है, निष्पक्षता का पद है। वह सर्वसम्मति से चुना जाता है, शांत वातावरण में चुनाव होता है और स्पीकर राजनीति से संन्यास ले लेते हैं, यानी उनका उस दल विशेष से अफेक्शन या दल विशेष से लगाव नहीं रहता। लेकिन अमेरिका के स्पीकर दलीय आधार पर चुनाव होते हैं और अत्यधिक राजनीतिक हलचल वाला चुनाव होता है और वो अपने दल के नेता होते हैं, खुलकर उस दल का समर्थन करते हैं, यानी वे एक तरीके से पॉलिटिकल रोल प्ले करते हैं, नाइदर की निष्पक्ष रोल। विधेयकों पर बहस में भाग नहीं लेते, ये बहुमत के दल और सदन के नेता के विधेयक पर बोलने और मतदान का अधिकार इनको होता है। एक बार सदा के लिए स्पीकर, यह अमेरिका, ब्रिटेन की स्पीकर के बारे में सबसे विशिष्ट विशेषता है कि एक बार अगर उम्मीद स्पीकर बन गए तो वो जब तक चाहें तब तक उस पद पर कार्य कर सकते हैं और उनके विरुद्ध कोई उम्मीदवार भी नहीं खड़ा किया जाता और वो बार बार चुने जाते हैं और बार बार वही स्पीकर बने रहते हैं। हमने देखा था कि विभिन्न दलों की सरकारों के बावजूद 2009 से 2019 तक जॉन बर्को स्पीकर रहे, लेकिन अमेरिका में ऐसा <clears throat> नहीं है। नियम की व्याख्या के संबंध में स्पीकर का निर्णय अंतिम होता है, इसके निर्णयों के विरुद्ध सदन में अपील की जा सकती है। ब्रिटेन में जो नियम है उनके व्याख्या के संबंध में स्पीकर की शक्ति अंतिम है। अमेरिका में नियमों की व्याख्या के संबंध में विवेकाधीन शक्तियाँ बहुत कम हैं। नियम निर्मात्री समिति द्वारा बनाए नियमों के अधीन ही कार्य करना होता है वहाँ के स्पीकर को। तो एक तरीके से दो मुख्य अंतर हैं, एक ब्रिटेन का स्पीकर ज़्यादा शक्तिशाली है, ज़्यादा गरिमामयी है और तीसरा निष्पक्ष भूमिका निभा निभाता है। वहीं अमेरिका का स्पीकर दलीय भूमिका निभाते हैं और उतनी शक्तियाँ नहीं होती। धन्यवाद।